दोसो अगर आप एक student हो तो आपके mind में एक ख्याल जुरूर राया होगा कि हमारे teacher जो हमें school में पढ़ाते हैं उनको इतनी सारी चीजे कैसे याद रहती हैं और वो हमें कैसे पूरा सब्चेर के एक frequently way में कैसे पढ़ा पाते हैं क्योंकि एक average student को एक lesson याद करने में बहुत ज़्यादा problem होती है बट एक teacher को पूरी book याद होती है और इसी चीज़ का answer मैं आज की स्वाली वीडियो में बताऊंगा बट उससे पहले कि आप सभी को पता है कि कि एक human अपने सारे के सारे past moments को क्यों नहीं याद रख पाता यस अगर मैं आपसे बेप पूछो कि आपने परसो रात दिनर में क्या खाया था तो लगबग 99% लोगों को उसका answer भी नहीं बता होगा तो अखिर ऐसा क्यों होता है तो इसके पीछ एक simple का logic है कि जब भी हम रात को सोते हैं तो हमारा mind wash होता है हमारे brain ने जितनी भी दिन भर में चीज़े देखी है और याद की है उसमें से unnecessary memory delete कर जिता है ताकि हमें इसी important important चीज़े जो दिन भर में हमारे साथ हुई है वही याद रह सके that's why आप ऐसी छोटी मोटी unnecessary चीज़े भूल जाते हो अपने past में हुई भी but आप अपने mind पे control भी कर सकते हो अगर आपको कोई चीज याद रखनी है और आप चाहते हो कि मैं वो चीज ना भूलू तो सिर्व आपको वो चीज अपने mind में दो से तीन बार remind करनी है और आपका brain उसे कभी delete नहीं करेगा अब बात आती है हमारे second question पर कि कैसे हमारे teachers इतनी सारी चीज़े कैसे learn कर पाते है तो ये actually teachers को भी नहीं बता होता बट वो एक learning trick का use कर रहे होते है ये बस एक psychological trick होती है जिसका use teacher करते है बट उनको भी खुद नहीं पता होता कि हम कैसे trick यूज़ कर रहे है तो ये psychology कुछ ऐसी होती है कि अगर हम कोई भी चीज learn करते है और हम चाहते हैं कि वो हमें permanently याद रहे है तो अगर हम वो learn करी वे चीज़ किसी और को बता दें और फिर वो चीज़ आप कभी नहीं भूलोगे ऐसे ही teachers जो भी चीज़ हमको पढ़ाते हैं फिर वो उनको permanently याद हो जाती है तो guys बस आज की स्वाली वीडियो में इतना ही I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो guys बस आज की स्वाली वीडियो में इतना ही मिलता गली वीडियो में गुडबाई